रोमन रेंस वर्सेज ब्रोक लेसनर दोस्तों आईए देखते हैं कि दोनों में कौन सा रेसलर एक दूसरे से बेहतर है और किसने डवलो डवलो में सबसे ज़्यादा सिक्सेज हासिल की है तो चलिए वीडियो को बिना बगवास के शुरू करते हैं रोमन रेंस अमरीका से हैं जबकि ब्रोक लेसनर एक कनेडियन है रोमन रेंस की एज 38 साल है जबकि ब्रोक लेसनर की एज 46 साल है रोमन रेंस ने अपना रेसलिंग डेविउ 19 अगस 2010 को किया था जबकि ब्रोक लेस्नर ने अपना रिसलिंग डेबियू 11 अक्टूबर सन 2000 में किया था रोमन रेस्नर डबलो डबलो ए में टोटल 1308 मैच खेले हैं जिन में 992 मैच विन कर चुके हैं जो की करीब 73 परतिशत के बनते हैं ब्रोक लेस्नर डबलो डबलो ए में 434 मैच खेल चुके हैं जिन में 1312 मैच विन कर चुके हैं जो 71 परतिशत के करीब बनते हैं चैंपियंशिप की बात करें तो रोमन रेंस ने डबलो डबलो ए में एक बार NXT चैंपियंशिप एक बार WWE Intercontinental चैंपियंशिप एक बार WWE United States Championship एक बार WWE Tag Team Championship चार बार WWE Championship और दो बार WWE Universal Championship भी अपने नाम कर चुके हैं साथी 2015 में रोमन रेंस रोयल रंबल भी विन कर चुके हैं बरोक लसनर WWE में साथ बार WWE Championship तीन बार WWE Universal Championship सन 2002 में King of the Ring Money in the Bank 2019 में और साथी रोयल रंबल को दो बार जीत चुके हैं 2002 और 2022 में बरोक लसनर WWE के लावा UFC के अंदर भी अपना नाम बना चुके हैं और UFC का टाइटल भी जीत चुके हैं